नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GK by sunil sir में। दोस्तों ऐसे तो अपने इसी समय क्लास शाम सवा नौ बजे लाइव आती है, लेकिन आज नेटवर्क प्रॉब्लम होने की वजह से हम क्लास को पूरा नहीं कर पाए। बाकी जो क्वेश्चन शेष रह गए हैं उनका यहाँ पर मैं वीडियो बनाकर डाल रहा हूँ, आप इसको लास्ट तक जरूर देखें और इसमें आपको बहुत से क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो आप शायद पहली बार पढ़ रही हैं। पहली बार पढ़ने वाले क्वेश्चन आपको बहुत मिलेंगे आज, क्योंकि आज के क्वेश्चन बहुत शानदार हैं। तो चलिए दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर दिया गया पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान निम्न में से कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान है वो भारत के कौन से राज्य में स्थित है? गोवा राज्य में स्थित है। आंसर यहां पर ए बिल्कुल क्या होगा? राइट हो, राइट होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, शांति निकेतन निम्न में से कहां पर स्थित है? शांति निकेतन कॉलेज, शांति निकेतन महाविद्यालय जो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा शुरू किया गया था वो भारत के कौन से राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन का आंसर होगा कोलकाता शहर में। और अगर राज्य पूछा जाए तो आंसर आपको क्या देना है? पश्चिम बंगाल राज्य के कोलकाता में स्थित है शांति निकेतन कॉलेज, जो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा उसको स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हिमालय पर्वत भारत के कितने राज्यों में फैला हुआ है? जो लगभग उत्तर पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर भारत में धनुषाकार रूप से फैला हुआ, लगभग 2500 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ, दुनिया की एक लंबी सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी का एक हिस्सा, ये जो पर्वत श्रेणी है ये भारत के कितने राज्यों में फैली हुई है? तो दोस्तों ये भारत के 9 राज्यों में फैली हुई है। कितने राज्यों में? 9 राज्यों में। जैसे बात करें, जम्मू कश्मीर है, लद्दाख है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, सिक्किम है, उसके बाद आसाम है, मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा, इन सभी 9 राज्यों में फैली हुई है हिमालय पर्वत श्रेणी। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक का असली नाम क्या था? बाल गंगाधर तिलक जो स्वतंत्रता सेनानी और एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, उनका ओरिजिनल नाम, असली नाम उनका क्या था? तो उनका असली नाम क्या था? केशव दास था। और ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार पहले आ चुकी हैं, ये क्वेश्चन एक बार army technical के एग्जाम में पूछा जा चुका है। साइंस का कितने शानदार शानदार क्वेश्चन है, आप लास्ट तक क्लास को देखते जाएं, आपको यहां पर बहुत ही अच्छे और शानदार क्वेश्चन मिलेंगे। एक पिंड एक ऐसे द्रव्य में ठीक तैर रही है, कोई एक पिंड है जो एक ऐसे द्रव्य में ठीक प्रकार से तैर रही है जिसका घनत्व पिंड के घनत्व के बराबर है, मतलब वो द्रव्य और पिंड का जो घनत्व है वो लगभग क्या है? बराबर है। यदि पिंड को जरा सा दबाकर छोड़ दिया जाए तो क्या होगा? उसका जवाब हमें यहां पर देना है। तो दोस्तों अगर हम उसे थोड़ा सा दबाकर अंदर छोड़ते हैं तो यह तलहटी तक डूब जाएगा, तलहटी तक चला जाएगा अगर हम थोड़ा सा प्रेशर उस पर डाल देते हैं। अगला क्वेश्चन है साइंस का, 0 डिग्री सेंटीग्रेड की एक ग्राम, एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की एक ग्राम बर्फ को 100 डिग्री सेंटीग्रेड के भाप में बदलने के लिए कितने कैलोरी ऊष्मा की जरूरत होगी? कि एक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की है, एक ग्राम बर्फ है, एक ग्राम क्या है, बर्फ है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड की भाप में बदलने के लिए हमें कितनों, कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता या ऊष्मा की आवश्यकता होगी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमें उसे 720 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता पड़ेगी। कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की एक ग्राम बर्फ को अगर हम 100 डिग्री सेंटीग्रेड की भाप में बदलना चाहते हैं तो हमें 720 कैलोरी ऊष्मा की जरूरत पड़ेगी, तब जाकर वो बदल पाएगी। <coughs> क्वेश्चन है, बर्नौली समीकरण किससे संबंधित है? ये क्वेश्चन आपने साइंस में दोस्तों बहुत बार पढ़ा होगा। बर्नौली समीकरण जो है वो निम्न में से किससे संबंधित है? तो बर्नौली समीकरण जो है वो द्रव्यों के प्रवाह से संबंधित है। आंसर सी यहां पर बिल्कुल राइट होगा। दोस्तों अगर आप हमारी क्लास को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज आप सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही अपने दोस्तों को शेयर कर दें और लाइक जरूर कर दें। टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा कौन सी होती है? टेलीफोन की जो लाइन होती है उसमें कौन सी ऊर्जा प्रवाहित होती है? तो उसमें जल्दी बताओ कौन सी ऊर्जा प्रवाहित होती है। तो दोस्तों उसमें ध्वनि ऊर्जा प्रवाहित होती है। आंसर ए यहां पर बिल्कुल क्या होगा, सही होगा। सूर्य हमें सूर्योदय से पहले और सूर्यास्त के कुछ बाद तक दिखाई देता है, हमें थोड़ा-थोड़ा दिखाई देता है। सूरज निकलने से पहले थोड़ा सा पहले और सूर्यास्त, सूर्यास्त होने के थोड़ा सा बाद तक हमें दिखाई देता है। उसकी वजह क्या होती है? तो दोस्तों उसकी वजह से होता है क्या, अपवर्तन की वजह से होता है। ऐसा थोड़ा ऊपर उठा हुआ हमें दिखाई देता है, वो किसकी वजह से? वो हमें अपवर्तन की वजह से दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का एक पानी उसी ताप पर भाप में बदला जाता है तो आवश्यक ऊष्मा की मात्रा लगभग कितनी होगी? कि 100 डिग्री का एक ग्राम पानी, ओ सॉरी, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का एक ग्राम पानी उसी ताप पर भाप में बदला जाता है, आवश्यक ऊष्मा की मात्रा लगभग कितनी होगी? तो 2257 जूल की ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन, किसी दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बढ़ा सकते हैं निम्न में से किसकी सहायता से? कोई दूरदर्शी है उसकी हमें आवर्धन क्षमता बढ़ानी है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? तो दोस्तों उसके लिए हम नेत्रिका की फोकस दूरी घटाकर हम दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता को बढ़ा सकते हैं।
नेत्रिका की फोकस दूरी को अगर हम घटाते हैं तो दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता बढ़ जाती है। इस उपाय के माध्यम से हम उसकी आवर्धन क्षमता में वृद्धि कर सकते हैं। <clears throat> रात में रात में तारों के टिमटिमाने का कारण क्या होता है? रात्रि में, आसमान में तारे हमें टिमटिमाते दिखाई देते हैं, उसकी वजह क्या होती है? तो दोस्तों वह अपवर्तन की वजह से हमें टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। अगला क्वेश्चन, परमाणु भट्टी में शीतलक के रूप में क्या काम में लिया जाता है अथवा क्या प्रयुक्त होता है? परमाणु भट्टी में शीतलक के रूप में क्या काम में लिया जाता है? तो दोस्तों आंसर ए बिल्कुल राइट होगा। परमाणु भट्टी में शीतलक के रूप में हम भारी जल, भारी पानी अथवा डी टू ओ का उपयोग करते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। आप अगर हमारी क्लास में दोस्तों पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और जुड़ जाया करो प्रतिदिन शाम सवा नौ बजे, क्योंकि यहां पर आपको मिलेंगे जीके, मैथ्स, रीजनिंग और साइंस के बहुत ही शानदार अद्भुत क्वेश्चन। आपके सामने क्वेश्चन है चार और चौसठ का मध्यानुपाती क्या होगा? तो दोस्तों चार और चौसठ का मध्यानुपाती क्या होता है? सोलह होता है। किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में कोई युद्ध नहीं हुआ? इनमें से वह कौन सा प्रधानमंत्री है जिसके शासनकाल में कोई युद्ध नहीं हुआ है? तो दोस्तों क्वेश्चन का आंसर यहां पर होगा राजीव गांधी जो है उनके शासनकाल में कोई युद्ध नहीं हुआ है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, ध्वनि तीव्रता के मापन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ध्वनि की तीव्रता का मापन हम किसके माध्यम से करते हैं? डेसिबल के माध्यम से करते हैं। ये क्वेश्चन भी दोस्तों असंख्य बार हमारी एग्जाम में पूछा जा चुका है और नेक्स्ट एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। आप निश्चित रहें और इनको आप जरूर याद करते रहें। आप अगर आपको इन क्वेश्चनों की पीडीएफ प्राप्त करनी है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में हमारी प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं, या फिर मेरा मोबाइल नंबर दिया है, आप वहां से एकदम फ्री प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल के बैरकपुर छावनी में किस क्रांतिकारी को फांसी दी गई? बैरकपुर छावनी में वह कौन सा क्रांतिकारी है जिनको फांसी पर लटकाया गया था? तो वह पहले क्रांतिकारी थे और वो कौन है? मंगल पांडे हैं जिनको वहां पर लटकाया गया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन, रामानंद के शिष्य कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो रामानंद के शिष्य थे कबीर। अब एक क्वेश्चन आपको ये भी याद कर लेना है कि कबीर के गुरु का नाम क्या था? तो कबीर के गुरु का नाम क्या था? रामानंद था। कबीर के गुरु का नाम क्या था? रामानंद। और वो अच्छा, क्वेश्चन का आंसर यहां पर दोस्तों क्या होगा? तो क्वेश्चन का आंसर होगा उनका जन्म कहां पर हुआ था? मगहर में उनका जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग किस देश की राजनीतिक पार्टी है? तो दोस्तों मुस्लिम लीग है वो पाकिस्तान की एक राजनीतिक पार्टी के रूप में जानी जाती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? ये क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, इसलिए आप भी इसको निश्चित रूप से याद कर लें, क्वेश्चन बहुत शानदार है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि पूछी गई है, तो वह कौन सी है? थायराइड जो है ये मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में जानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, तारपीन का तेल किस वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? दोस्तों तारपीन के तेल के बारे में आपने जरूर सुना है, वह कौन से वृक्ष से प्राप्त होता है? तो वह दोस्तों चीड़ के वृक्ष से प्राप्त किया जाता है। कौन से वृक्ष से? चीड़ के वृक्ष से प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन, मेटूर बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों मेटूर बांध आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर बना हुआ है। कौन सी नदी पर बना है? यह कृष्णा नदी पर बना हुआ है। बोकारो थर्मल पावर प्लांट निम्न में से कौन से राज्य में स्थित है? तो दोस्तों बोकारो थर्मल पावर प्लांट जो है ये भारत के झारखंड राज्य में स्थित है। कहां पर स्थित है? झारखंड में। दोस्तों अभी तक भी आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जुड़ जाइए। प्रतिदिन शाम सवा नौ बजे आपको यहां पर मिलेंगे जीके के अद्भुत क्वेश्चन। दक्षिण पूर्व Railway का मुख्यालय निम्न में से कौन से शहर में स्थित है? तो दोस्तों दक्षिण पूर्व Railway का मुख्यालय है यह भारत के कोलकाता में स्थित है। आंसर ए यहां पर बिल्कुल क्या होगा? राइट होगा। अगला क्वेश्चन, चपचार कूट त्योहार कौन से राज्य में मनाया जाता है? बस अपनी खास बात यही होती है कि दोस्तों इसमें से बहुत से क्वेश्चन मैं ऐसे भी लेकर आता हूं जो शायद आप पहली बार पढ़ते हो, इसी वजह से क्वेश्चन यहां पर आया, चपचार कूट त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों चपचार कूट त्योहार जो है यह भारत के मेघालय राज्य में मनाया जाने वाला एक त्योहार है। शायद ये क्वेश्चन आपने पहली बार पढ़ा होगा, लेकिन बहुत शानदार है, पूछा जा सकता है। प्रथम विश्व युद्ध में किस विषैली गैस का प्रयोग किया गया था? पहला विश्व युद्ध जो 1914 से लेकर 1918 के बीच चला था, उसमें निम्न में से कौन सी जहरीली गैस का प्रयोग किया गया था? तो दोस्तों याद रखना उस समय मस्टर्ड गैस का उपयोग किया गया था, मस्टर्ड गैस का उपयोग उसमें किया गया। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी वाणिज्यिक bank SBI, State Bank of India का मुख्यालय निम्न में से कहां पर स्थित है? तो दोस्तों उसका मुख्यालय है मुंबई, और मुंबई कहां है? महाराष्ट्र में उसका मुख्यालय है। भारत की सबसे बड़ी वाणिज्यिक बैंक कौन सी है? तो एसबीआई जो है वो भारत की सबसे बड़ी वाणिज्यिक बैंक के रूप में जानी जाती है। अगला क्वेश्चन, भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम महिला इनमें से कौन थी? तो दोस्तों भारत में प्रथम महिला के रूप में जिसने देश का सर्वोच्च सम्मान प्राप्त किया वह पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थी, जिन्होंने भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसको भारत रत्न कहते हैं सबसे पहले महिला को मिला, और ये अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि है। अगला क्वेश्चन, मैरी कॉम का संबंध किस खेल से है? तो मैरी कॉम एक महिला है और उसका संबंध कौन से खेल से संबंधित है? मुक्केबाजी से संबंधित है। काफी चर्चा में रहता है ये क्वेश्चन और दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतने क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे मुझे आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर करेंगे। साथ ही दोस्तों अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी क्लास आए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। अगर दोस्तों इन क्वेश्चनों संबंधित अगर आपको और किसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करनी है तो डिस्क्रिप्शन में हमारा मोबाइल नंबर दिया गया है, आप वहां से हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों आज के सिर्फ इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।